Hello everyone, my name is Neha. So मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट पर काफ़ी वीडियोस बनाए हैं, मैंने काफ़ी टॉपिक्स को कवर किया है, वो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो है angular momentum के बारे में, ठीक है। स्पिन और पाउली मैट्रिसेस जो होती हैं उनके बारे में आज मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। ये नेट में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि नेट में आपको इसके जो क्वेश्चन है देखने को मिलते ही मिलते हैं। Angular momentum के जो कम्यूटेशन रिलेशन होता है उस पर काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। स्पिन पाउली मैट्रिसेस में जो इनकी जो आइगन वेक्टर्स होते हैं उनको किस तरह से अरेंज करके मैट्रिसेस को सॉल्व करना होता है उस पर आपको काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मैं आपको सॉल्व करवाऊंगी, लेकिन आज मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बताऊंगी एंड then फिर मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सॉल्व करवाऊंगी, ठीक है। तो let's get started. Before that if you like my video subscribe to my channel, press the bell icon and the button. Thank you. So अब हम देखते हैं angular momentum क्या होता है। तो हमने क्लासिकल मैकेनिक्स में angular momentum देखा है और quantum mechanics में तो हम angular momentum देखेंगे, लेकिन पहले हम देखेंगे इसमें डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे quantum mechanics में angular momentum, ठीक है। तो क्लासिकल मैकेनिक्स में जो angular momentum होता है वो बेसिकली हम बात करते हैं ऑर्बिटल angular momentum की, लेकिन quantum mechanics में हम ऑर्बिटल हो गया, स्पिन हो गया, टोटल angular momentum, इन तीनों की ही बात करेंगे। क्लासिकल मैकेनिक्स में जो angular momentum जब हम देखते हैं तो वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, ठीक है। यदि आपने angular momentum देखा, उसके ऊपर वेक्टर का निशान देखा है इस तरह का एरो का, तो आप समझ जाना कि वो क्लासिकल में है चीज़, ठीक है। लेकिन वहीं यदि हम angular momentum देखते हैं और वो एक एज ए ऑपरेटर काम कर रहा है, मतलब यदि उसके ऊपर कैप है तो समझ जाना वो चीज़ हम quantum mechanics में बात कर रहे हैं, ठीक है। सो दोनों में पहला डिफरेंस तो यही है कि एक वेक्टर क्वांटिटी है और ये एक ऑपरेटर है, तो ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, एक ऑपरेटर की तरह काम कर रहा है, ठीक है। उसके ऊपर कैप होता है। जो ऑर्बिटल angular momentum होता है वो क्या होता है, क्रॉस प्रोडक्ट होता है आर और पी का। तो एल वेक्टर क्या होता है, R vector cross P vector. वहीं यदि हम quantum mechanics की बात करते हैं तो फॉर्मूला सेम होता है, ठीक है, लेकिन हम वेक्टर की बात नहीं करते हैं, ऑपरेटर की बात करते हैं, तो यहाँ पर R cap cross P cap आएगा। अब हम बात करते हैं मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन की। क्लासिकल मैकेनिक्स में जो एल वेक्टर होता है हमारा ऑर्बिटल angular momentum, वो क्या होता है, R vector cross P vector होता है। तो इसका जो डायरेक्शन होता है या इसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो कंटिन्यूस होता है, मतलब आर और पी के हम कोई सी भी वैल्यू लेंगे तो हमें एल वेक्टर मिल जाएगा, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन इसका कंटिन्यूस होता है, ये कोई सी भी वैल्यू को पिक कर सकता है, इसकी कोई सी भी डायरेक्शन पॉसिबल है, ठीक है। इन quantum mechanics में यही जो एल कैप होता है हमारा ऑर्बिटल angular momentum होता है वो एक ऑपरेटर होता है। तो इसकी जो मैग्नीट्यूड होता है या जो इसकी आइगन वैल्यू होती है वो फिक्स होती है, इसकी डायरेक्शन फिक्स होती है, ठीक है। तो ये कंटिन्यूस नहीं होकर क्या होता है, क्वांटाइज्ड होता है। यहाँ पर तो कंटिन्यूस होता है, यहाँ पर क्वांटाइज्ड होता है, ठीक है। इसका मतलब है कि जो एल कैप होता है पहले क्या करेगा, वो वेव फंक्शन पे ऑपरेट होगा, आइगन वैल्यू देगा एंड then फिर देगा, ठीक है, वेव फंक्शन देगा। इसकी जो डायरेक्शन होगी वो भी फिक्स होती है, ठीक है। ये डायरेक्शन होती है एम एच क्रॉस, तो इसकी जो डायरेक्शन है वो एम एच क्रॉस ही पॉसिबल है, उसके अलावा ये कोई भी डायरेक्शन नहीं लेगा। एम एच क्रॉस में जो भी वैल्यूज आएंगी एल कैप की वही डायरेक्शन होगी। इसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है एच क्रॉस रूट में जे जे प्लस वन, तो इसका मैग्नीट्यूड भी फिक्स होता है, ठीक है।
जैसे जे की जो वैल्यू होती है, यदि मान लो J zero plus minus one plus minus two यही वैल्यू ले सकता है, ठीक है, कोई डेसिमल वैल्यू ले नहीं सकता, तो इसका मैग्नीट्यूड भी क्या हो गया, क्वांटाइज्ड हो गया। और डायरेक्शन में एम की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, minus J to plus J, तो इसका मतलब एम की वैल्यू भी क्या हो गई, क्वांटाइज्ड हो गई। तो इसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बोथ आर क्वांटाइज्ड, ठीक है। तो इसमें ये डिफरेंस है कि ये तो कंटिन्यूस होता है, ये क्या होता है, क्वांटाइज्ड, ठीक है। तो quantum mechanics में अब हम बात करते हैं इसकी कंपोनेंट के बारे में। तो angular momentum के जो कंपोनेंट होते हैं वो कम्यूट नहीं करते हैं, ठीक है। यदि हम जे एक्स जे वाई की बात कर रही हूँ यहाँ पर मैं, यदि आप इस यहाँ पर ऑर्बिटल की ऑर्बिटल angular momentum भी लोगे वो भी क्या करते हैं, कम्यूट नहीं करते, यहाँ पर एल जेड आएगा, ठीक है, जे जेड आएगा। यदि हम स्पिन की बात करते हैं तो स्पिन के जो कंपोनेंट होते हैं वो भी क्या करते हैं, कम्यूट नहीं करते। मैं आगे बताऊंगी कि मैंने किस तरह से लिखा है। ये आपको ये याद रखना है कि जो angular momentum के जो कंपोनेंट होते हैं वो कम्यूट नहीं करते हैं, और कम्यूट नहीं करने का मतलब ये है कि उसमें क्या होती है, अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है, या फिर ये साइमल्टेनियसली हम इसको मेजर नहीं कर सकते, ठीक है, साइमल्टेनियसली मेजर नहीं कर सकते, ठीक है। तो यदि मान लो मैं मुझे जे एक्स को मेजर करना है तो मैं जे वाई को मेजर नहीं कर सकती, यदि मुझे जे वाई को मेजर करना है तो मैं जे एक्स को मेजर नहीं कर सकती। तो यहाँ पर क्या एग्जिस्ट कर गई, अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट कर दी कर गई। और ये अनसर्टेनिटी की बात सिर्फ कहाँ पर होती है, quantum mechanics में, ठीक है। तो quantum mechanics ये बोलता है कि इसके कंपोनेंट में क्या होती है, अनसर्टेनिटी होती है, या हम इसको साइमल्टेनियसली मेजर नहीं कर सकते हैं। इन क्लासिकल मैकेनिक्स में इससे रिलेटेड कोई डिस्क्रिप्शन नहीं दिया गया है, ठीक है। तो हम यदि हम बात करें तो quantum mechanics किस किस की बात करता है, quantum mechanics एक्सप्लेन करता है कि इसका जो डायरेक्शन होता है angular momentum के वो क्या होते हैं, क्वांटाइज्ड होते हैं, ठीक है। इनमें इनके कंपोनेंट में क्या होती है, अनसर्टेनिटी होती है, तो ये अनसर्टेनिटी की भी बात करता है angular momentum के, और इसके साइमल्टेनियस नहीं होने की भी बात करता है, ठीक है। तो ये साइमल्टेनियसली हम इसको मेजर नहीं कर सकते हैं। और एक हम बात करते हैं कि जो एल होता है वो एक तरह से ऑपरेटर का काम करता है, ठीक है। तो quantum mechanics ये चीज़ें एक्सप्लेन करता है। अब हम quantum mechanics में देखेंगे जो angular momentum operator होते हैं वो क्या होते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ होती है। ऑपरेटर है तो उनके आइगन वैल्यू होंगे, उनके आइगन वेक्टर्स होंगे, क्या होते हैं, ठीक है। angular momentum में हम ऑर्बिटल और स्पिन दोनों की बात करते हैं। क्लासिकल मैकेनिक्स में तो हम स्पिन की बात ही नहीं करते हैं, तो हम quantum mechanics में हम orbital angular momentum, spin angular momentum, total angular momentum, इन सब की बात करेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले टोटल angular momentum के बारे में। उसको हम डिनोट करते हैं जे से, क्योंकि ये ऑपरेटर है तो जे कैप आ जाएगा। इन टू टाइप्स के होते हैं, ऑर्बिटल angular momentum जिसको हम डिनोट करते हैं एल से, स्पिन angular momentum इसको डिनोट करते हैं हम एस से। सबसे पहले हम देखेंगे ऑर्बिटल एंड देन फिर स्पिन, और फिर उसको हम जनरल जनरलाइज कर देंगे किससे, जे के साथ, ठीक है। angular momentum का क्या फॉर्मूला होता है, R cap cross P cap. तो बिल्कुल सेम क्लासिकल की तरह होता है, बट यहाँ पर हम कैप को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जहाँ पर भी आर कैप है वहाँ पर हम रखेंगे X I cap plus Y J cap plus Z K cap in terms of cap, और पी को हम इसकी कंपोनेंट के फॉर्म में रख के इसका क्रॉस प्रोडक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो क्रॉस प्रोडक्ट आपको आना चाहिए, क्या होता है, आई क्रॉस आई और या जो भी चीज़ सेम होगी दो चीज़ें, उनका क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा ज़ीरो होता है, क्योंकि साइन क्या होता है, ज़ीरो होता है। लेकिन यदि हम उसका अपोजिट लेंगे तो वो नॉन ज़ीरो आएगा, ठीक है। कैसे हम इसका क्लॉकवाइज देखेंगे, आई क्रॉस जे के आता है, के क्रॉस आई जे आता है, जे क्रॉस के आई आता है, और यदि हम इसका अपोजिट करेंगे तो माइनस का आ जाएगा। इसको इस तरह से क्रॉस प्रोडक्ट करके इनके टर्म्स को लिख लेते हैं, तो इस तरह से बनकर ये ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी चीज़ें माइनस में आ रही है इस वजह से यहाँ पर माइनस आया, क्योंकि यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज भी चीज़ें वो क्रॉस प्रोडक्ट हो रही हैं, ठीक है। हम इसको L X L Y L Z लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि जो एल कैप होता है वो L X I cap L Y J cap plus L Z K cap भी होता है। तो हम इसको और L X L Y L Z को कंपेयर कर लेंगे। तो हमने बोल दिया जो भी आई के साथ ये टर्म है वो है एल एक्स कैप, ये जो है वो एल वाई कैप है और एल जेड के कैप ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपको ये याद रखने की जरूरत नहीं है, मैंने ये डेरिवेशन इस तरह से दिखाया है, लेकिन आपको ये याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका एक ट्रिक है, वैसे तो ये बिल्कुल वैसा एक पैटर्न बन रहा है, तो वो मैं आपको बता देती हूँ किस तरह से याद रखना है। क्योंकि यहाँ पर R cap cross P cap हो रहा है, तो हमेशा पोजीशन वाले जो टर्म है वो ही आगे रहेगी पी से, ठीक है। जैसे ये एल एक्स है तो एक्स है यहाँ पर, ठीक है, एक्स है तो यहाँ पर आएगा वाई कैप, वाई के साथ आएगा जेड, लेकिन पी का कौन सा टर्म, जेड टर्म आएगा। वाई और जेड आ चुका है तो इसके साथ वाई जेड ही आएगा, लेकिन पहले जेड आएगा एंड देन फिर पी वाई आएगा, ठीक है। यदि ये एल वाई है तो यहाँ पर जेड एक्स की टर्म आएगी, यहाँ पर भी जेड एक्स की टर्म आएगी, लेकिन पहले क्या आएगा, जेड कैप आएगा, फिर पी एक्स आएगा। Z X P Z cap P X हो गया है तो अब एक्स पी जेड कैप होगा, ठीक है। एल जेड कैप है तो कौन सा आएगा, पहले एक्स कैप आएगा, पी वाई माइनस का वाई कैप पी एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी चीज़ होता है वो ही डिसाइड करता है ये टर्म, और इसके अपोजिट कर देना है हमें इसका पोजीशन और इसका मोमेंटम वाला, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपने ये याद रखा है, इसको ये पता है कैसे निकला है ये वाला, तो आप उसका जो कम्यूटेशन रिलेशन होता है वो भी निकाल सकते हो, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसी जो कंपोनेंट होते हैं ना उसका हम कम्यूटेशन रिलेशन देखते हैं, ठीक है। तो L I cap L J cap का कम्यूटेशन क्या होता है, iota H cross L K cap, ठीक है, जहाँ I is not equals to J है। यदि ये इवन ऑर्डर में है, ठीक है, आई जे कैप इस तरह से इवन ऑर्डर में है, क्लॉकवाइज है, ठीक है, आई जे के इस in the even order, then इसका आंसर होता है iota H cross L K cap. यदि ऑड ऑर्डर में है, ठीक है, और एंटी क्लॉकवाइज है, ऑर्डर चेंज हो गया है, तो इसका आंसर आता है माइनस का iota H cross L K cap, ठीक है, ये याद रखना है।
यदि हम आई की जगह एक्स लेते हैं और जे की जगह वाई लेते हैं तो ऑर्डर हो गया, एक्स के बाद वाई आया है तो इसका आंसर क्या आएगा, iota H cross L J cap. अब हम इसका डेरिवेशन निकालते हैं, ठीक है। सो आपने कम्यूटेशन वाला मेरा video नहीं देखा है तो जाकर आप देख सकते हैं, लेकिन कुछ फॉर्मूले हैं जो आपको पता होनी चाहिए। मान लो दो क्वांटिटी ए बी है, उसका कम्यूटेशन निकालना है तो उसका रिजल्ट होता है ए बी माइनस का बी ए, ठीक है। इस तरह से हम कम्यूटेशन को सॉल्व करते हैं। मान लो एक कम्यूटेशन क्वांटिटी एक्स और पी में है, पी का भी एक्स कंपोनेंट है और उसका कम्यूटेशन निकालना है तो हम इसी तरह से सॉल्व करेंगे, लेकिन इसका डायरेक्ट रिजल्ट याद रखना है क्या होता है, आयोटा एच क्रॉस। यदि हमने इसका ऑर्डर चेंज कर दिया है तो माइनस का आयोटा एच क्रॉस इसका रिजल्ट आएगा। मतलब क्या, पी एक्स और एक्स है तो इसका आंसर क्या आएगा, माइनस का आयोटा एच क्रॉस। ये सब कुछ यहाँ पर काम आने वाला है इसलिए बता रही हूँ, ठीक है। यदि मान लो आपने एक्स के साथ पी का वाई कंपोनेंट लिया है तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो। तो कंपोनेंट सेम होना चाहिए, ठीक है। यदि यहाँ पर वाई है तो यहाँ पर भी वाई होना चाहिए, तब इसका आंसर आयोटा एच क्रॉस आएगा, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो हमने एल एक्स की यहाँ पर वैल्यू पुट कर दी है। एल एक्स क्या होता है, Y P Z minus Z P Y, और एल वाई क्या है, जेड पी एक्स माइनस के एक्स पी जेड। अब इसका कम्यूटेशन निकालते हैं, ठीक है। अब हम ये इसका क्या करते हैं, डेरिवेशन निकालते हैं, ठीक है। तो एल एक्स की जगह हम रख देंगे वाई पी जेड माइनस का जेड पी वाई, एल वाई की जगह रख देंगे हम जेड पी एक्स माइनस का एक्स पी जेड, ठीक है। अब हम इसका कम्यूटेशन निकाल लेंगे, ठीक है। तो कम्यूटेशन वाला video आपने नहीं देखा है तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज हैं जो यहाँ पर काम आने वाले हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ। क्या होता है, यदि ए और बी दो क्वांटिटी है उसका कम्यूटेशन निकालना है तो इसका सॉल्यूशन क्या होता है, ए बी माइनस का बी ए। यदि हम ए बी माइनस का बी ए करते हैं तो हम इसका कम्यूटेशन निकाल सकते हैं, ठीक है। यदि मान लो एक्स और पी है और पी का भी एक्स कंपोनेंट है तो इसका कम्यूटेशन इस तरह से निकलेगा, लेकिन इसका डायरेक्ट जो रिजल्ट है वो होता है आयोटा एच क्रॉस, ठीक है। यदि मान लो एक्स के साथ पी का वाई कंपोनेंट है तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो। यदि मान लो आपने ऑर्डर भी चेंज कर दिया, मान लो आपने इस तरह से कर दिया पी एक्स और एक्स कर दिया है, तब इसका आंसर आता है माइनस का आयोटा एच क्रॉस। ये चीज़ें याद रखनी है क्योंकि ये यहाँ पर काम आने वाली है, ठीक है। अब जब हम इन दोनों इनका कंपोनेंट को सॉल्व करते हैं ना, तो कैसे करेंगे, पहले इस वाले टर्म को इसके साथ कम्यूट करेंगे, फिर इसके साथ कम्यूट करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये एक तरह से ए बी सी डी इस तरह से काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पहले इसके साथ कम्यूट करेगा एंड then फिर इसके साथ कम्यूट करेगा। मैं एक बार बता देती हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पर डायरेक्ट लिखा हुआ है, ये वाली चीज़ मैंने डायरेक्ट लिखी हुई है, ठीक है। तो क्या होगा, Y P Z Z P X होगा इसका कम्यूटेशन, माइनस का Y P Z X P Z हो जाएगा, फिर माइनस का Z P Y Z P X, ठीक है, एंड then फिर Z P Y X P Z, okay. अब जो मैंने आपको फॉर्मूला बताए हैं एक्स और पी एक्स वाले, वो याद रखने हैं। देखो यहाँ पर सेम होना चाहिए कंपोनेंट, जो एक्स पोजीशन वेक्टर है तो पी का भी एक्स कंपोनेंट ही लेना है, अदरवाइज इसका आंसर जीरो आएगा। देखो वाई है लेकिन यहाँ पर कोई वाई की टर्म नहीं है, तो वाई एक तरह से कांस्टेंट का काम करेगा तो ये बाहर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर पी जेड है और यहाँ पर जेड का कंपोनेंट है तो ये कम्यूट करके रिजल्ट देगा, तो इसको हम कम्यूटेशन के के फॉर्म में लिख लेंगे यहाँ पर, और पी एक्स को पी एक्स की तरह बाहर लिख लेंगे, ठीक है। अब देखो वाई है यहाँ पर, यहाँ पर वाई का कोई टर्मिनोलॉजी नहीं है तो ये तो कुछ नहीं देगा रिजल्ट। पी जेड है लेकिन यहाँ पर जेड का कोई कंपोनेंट नहीं है, ठीक, तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो। ये देखो जेड है, यहाँ पर पी का कोई भी जेड कंपोनेंट नहीं है, यहाँ पर वाई है, पी वाई है, लेकिन यहाँ पर पोजीशन वेक्टर वाई नहीं है, तो इसका आंसर भी क्या आएगा, जीरो। प्लस देखो ये भी जेड है लेकिन यहाँ पर पी का कौन सा कंपोनेंट है, जेड कंपोनेंट है। ये वाई है लेकिन यहाँ पर वाई का कोई कंपोनेंट नहीं है, तो ये पी वाई बाहर हो जाएगा, जेड पी जेड ही क्या कर देंगे, रिजल्ट देंगे, ठीक है। अब देखो ये जो है ये क्या है, इसका ऑर्डर चेंज है, तो इसका आंसर क्या आएगा, माइनस का आयोटा एच क्रॉस। इसका आंसर क्या आएगा, आयोटा एच क्रॉस। अच्छे से लिख लेते हैं क्या होगा, देखो माइनस का iota H cross Y P X plus के iota H cross X P Y, ठीक है। मैं आयोटा एच क्रॉस को कॉमन ले लेंगे तो क्या आएगा, एक्स पी वाई माइनस का वाई पी एक्स, ठीक है। अब क्या होगा, हमको पता है एक्स पी वाई और वाई पी एक्स कब होता है, जब ये क्या होगा, एल जेड होगा। तो इस ये क्या हो गया, इसका जो अपन सॉल्यूशन करेंगे तो क्या आएगा, iota H cross L Z, ठीक है। सो इसको हमको डायरेक्ट ही याद रखना है, ठीक है। ये तो मैंने आपको डेरिवेशन बताया था कैसे आया है, लेकिन मान लो यदि आपके ऑर्डर एक्स और वाई ऑर्डर सेम है तो इसका आंसर आएगा, जैसे एक्स वाई है तो यहाँ पर कितना आएगा जेड, वाई जेड है तो यहाँ पर कितना आएगा एक्स। को इस तरह से याद रखना है, this is X Y and Z. L X L Y का करेंगे तो iota H cross L Z आएगा, एल वाई एल जेड का करेंगे तो iota H cross L X आएगा, एल जेड एल एक्स का करेंगे तो iota H cross L Y आएगा, ठीक है। ये भी याद रखना है और आप ये भी याद रख सकते हैं, ठीक है। ये तो हमने देखा कि ऑर्बिटल angular momentum के जो कंपोनेंट होते हैं वो क्या करते हैं, कम्यूट नहीं करते हैं, ठीक है। सेम हम स्पिन में देखते हैं, जो स्पिन angular momentum होता है ना एस, वो भी क्या होते हैं, उसके भी क्या होते हैं, तीन कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। S X cap, S Y cap J cap plus S Z cap J cap, ठीक है। तो ये जो इन कंपोनेंट का जब हम कम्यूटेशन निकालते हैं ना, वो सेम होता है किस तरह से, जो हमने ऑर्बिटल में निकाला था, ठीक है। मान लो ये है एक्स, ये वाई और जेड है, तो एस एक्स और एस वाई का क्या आएगा, iota H cross S Z. यदि हम एस वाई और एस जेड का करते हैं तो क्या आएगा, iota H cross S X, ठीक है। और यदि हम जेड और एक्स का करते हैं तो क्या आएगा, iota H cross S Y, ठीक है। यदि मान लो आपका ऑर्डर चेंज हो जाता है, ये एक्स वाई की जगह वाई एक्स हो जाता है, तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पर माइनस का आ जाएगा, ठीक है। तो ऑर्डर यदि इवन ऑर्डर है, ऑर्डर सेम है, तब तो यहाँ पर iota H cross S K वाली टर्म आ जाएगी, लेकिन यदि ऑड ऑर्डर में है, ऑर्डर चेंज हो रहा है, तो यहाँ पर माइनस का आयोटा एच क्रॉस और यहाँ पर जो टर्म आएगी वो आ जाएगी, ठीक है। तो इसके ऑर्डर का ध्यान रखना है, ऑर्डर सेम होना चाहिए, ठीक है। सेम यदि, क्योंकि हमने ये ऑर्बिटल में देखा है और स्पिन में देखा है, अब हम इसको जनरलाइज कर देते हैं, ठीक है। जनरलाइज मतलब टोटल angular momentum की बात करते हैं और इसको हम डिनोट करते हैं जे से, जे कैप से, ठीक है, क्योंकि ये ऑपरेटर है तो क्या होगा, ये जे कैप।
जे कैप है, टोटल angular momentum है, इसके भी कंपोनेंट होंगे J X J Y and J Z, ठीक है। यदि हम इसकी जे स्क्वायर की बात करते हैं तो जे स्क्वायर क्या होगा, J cap dot J cap, मतलब जे एक्स का स्क्वायर प्लस जे वाई का स्क्वायर प्लस जे जेड का स्क्वायर, ठीक है। और यदि हम सिर्फ जे की बात करते हैं तो जे सिर्फ जे क्या होगा, जे होगा हमारा J X cap I cap J Y cap J cap plus J Z cap, ठीक है, के कैप, ठीक है। तो ये हमारा जे टोटल angular momentum इस तरह से कंपोनेंट के फॉर्म में हो गया। अब हम इसका भी क्या निकालते हैं, कम्यूटेशन रिलेशन निकालते हैं, सेम आएगा J I cap J J cap का जब हम कम्यूटेशन निकालते हैं तो क्या आता है, iota H cross J K cap, ठीक है। इसमें आई जे के क्या है, एक्स वाई जेड है। यदि ऑर्डर में होते हैं तो आयोटा प्लस के iota H cross J K cap आता है, यदि ऑर्डर चेंज हो जाता है तो माइनस का iota H cross J K cap हो जाता है, ठीक है। सेम है जे एक्स जे वाई है, ठीक है। यदि यदि यहाँ पर एक्स वाई और जेड है, हम जे एक्स और जे वाई में निकालते हैं तो आंसर आता है iota H cross J Z. यदि हम जे वाई और जे एक्स में निकालते हैं, अपोजिट ही हो गया है देखो ये, तो माइनस का iota H cross J Z आएगा, ठीक है। यदि हम जे जेड और जे एक्स में निकालते हैं तो ये क्लॉकवाइज चल रहा है तो आंसर आएगा iota H cross J Y. यदि हम जे वाई और जे जेड में निकालते हैं तो क्या आएगा, iota H cross J X, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, या आप सर्किल बना सकते हो, यदि हम क्लॉकवाइज जा रहे हैं तो इसका आंसर पॉजिटिव आएगा और यदि एंटी क्लॉकवाइज जा रहे हैं तो इसका आंसर नेगेटिव आएगा। और ये याद रखना है कि इसमें जो ये ऐड होता है क्या होता है, आयोटा एच क्रॉस। इस तरह से आपको ये कम्यूटेशन याद रखना है। टोटल angular momentum में एक और हमने क्या पढ़ा है, जे स्क्वायर पढ़ा है। जे स्क्वायर क्या होता है, जे एक्स का स्क्वायर प्लस जे वाई का स्क्वायर प्लस जे जेड का स्क्वायर, ठीक है। हमको दूसरा कम्यूटेशन, अभी हमने इतनी इतनी देर से हमने खाली इसके कंपोनेंट का ही कम्यूटेशन देख रहे थे। अब हम क्या करेंगे, उस जो कंपोनेंट का जे स्क्वायर के साथ कम्यूटेशन देखते हैं क्या होता है, ठीक है। इसके लिए वैसे तो आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए, यदि आप इसको नहीं पता है तो आप इसका डेरिवेशन भी कर सकते हो। अब मैंने डेरिवेशन करके दिखाया है। जे स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, जे एक्स का square plus J Y square का स्क्वायर प्लस जे जेड का स्क्वायर। और जे आई की जगह आप कुछ भी रख सकते हो, जैसे मैंने आई की जगह एग्जाम्पल लिया है अभी एक्स, ठीक है। यदि अब आई की जगह कोई सा भी कंपोनेंट लोगे तो भी इसका आंसर जीरो ही आएगा। हमने आई की जगह एक्स लेकर पहले हम इसका डेरिवेशन सॉल्व करते हैं। चलो हमने क्या किया, एक्स ले लिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आपको कम्यूटेशन रिलेशन का ये भी पता होना चाहिए। मान लो A B plus B plus C है और यहाँ पर कोई कंपोनेंट डी है, तो क्या होगा, पहले ए का डी के साथ कम्यूटेशन होगा, फिर बी का डी के साथ कम्यूटेशन होगा, प्लस सी का डी के साथ कम्यूटेशन होगा। ये उसकी क्या होती है, कम्यूटेशन की प्रॉपर्टी होती है। तो हम पहले क्या करेंगे, जे एक्स के स्क्वायर का जे एक्स के साथ कम्यूटेशन करेंगे, प्लस जे वाई के स्क्वायर का जे एक्स के साथ कम्यूटेशन, प्लस जे जेड के स्क्वायर का जे एक्स के साथ कम्यूटेशन। अब हम क्या करने वाले हैं, कम्यूटेशन की एक और प्रॉपर्टी को यूज़ करेंगे जो आपको कैसे पता होनी चाहिए। देखो यदि सेम सेम है तो हमको पता है इसका आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। अब हम इसको और इसको यूज़ करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, कम्यूटेशन की एक प्रॉपर्टी होती है उसको देखेंगे। आपने कम्यूटेशन वाला video नहीं देखा है तो देख लेना, काफ़ी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उसमें। मान लो दो ऑपरेटर है, एक ऑपरेटर के ऊपर पावर है तो कैसे सॉल्व करेंगे, उस ऑपरेटर की पावर को बाहर लिख लेंगे, उस ऑपरेटर को बाहर लिख लेंगे, उसके ऑपरेटर पर एक पावर कम कर देंगे एंड then फिर अंदर सेम का सेम लिख देंगे, ठीक है, लेकिन विदाउट पावर वाला लिख देंगे, ठीक है। सेम इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे हम यहाँ पर। ये तो ज़ीरो हो ही गया है, देखो टू है, बाहर लिख देंगे, उस ऑपरेटर को बाहर लिख देंगे, उस पर पावर कम कर देंगे एंड then फिर J Y J X plus two J Z J Z J X, ठीक है। अब देखो ये वाई है और ये एक्स है, ये एक्स वाई और जेड है, हम उल्टा की उल्टा जा रहे हैं तो मतलब ऑर्डर चेंज हो रहा है, तो इसका आंसर क्या आएगा, two J Y minus iota H cross J Z plus का टू जे जेड, यहाँ पर जे एक्स जे जे जेड और जे एक्स में है तो इसका आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव में iota H cross J Y, ठीक है, दोनों सेम है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो, ठीक है। तो जब भी जे स्क्वायर को किसी जे जे के कंपोनेंट के साथ कम्यूटेशन करते हैं तो इसका आंसर जीरो आता है, ठीक है। तो ये तो इन जनरल लिखा है, तो क्या है इसका मतलब ये है कि जे स्क्वायर को जे एक्स के साथ करेंगे तो भी जीरो आएगा, जे स्क्वायर को जे वाई के साथ करेंगे तो भी जीरो आएगा, और जे स्क्वायर को यदि हमने जे जेड के साथ किया है तो भी इसका आंसर कितना आएगा, जीरो, ठीक है। इसका मतलब क्या है, मान लो इसने इसको कम्यूट कर दिया है, कम्यूट करने का मतलब यह है कि हम इसके साथ, ये मैंने पहले भी बताया था कम्यूटेशन वाले उसमें, मान लो इसने इसको साथ कम्यूट कर दिया है, इसका मतलब इन दोनों की आइगन स्टेट्स क्या होंगे, सेम होंगे, पहली चीज। दूसरा, हम इन दोनों को साइमल्टेनियसली मेजर कर सकते हैं, प्लस इन यहाँ पर अनसर्टेनिटी जीरो है, ठीक है, यहाँ पर अनसर्टेनिटी नहीं है इन दोनों वाले में। लेकिन यदि मान लो यदि कोई दो ऑपरेटर कम्यूट नहीं करते हैं तो उनमें अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है, इसलिए साइमल्टेनियसली उनको मेजर नहीं कर सकते हैं, उनका आइगन स्टेट भी कॉमन नहीं होता है। ठीक है, तो हमने देखा कि जो जे स्क्वायर होता है ना, वो जे एक्स के साथ भी कम्यूट करता है, जे वाई के साथ भी कम्यूट करता है और जे जेड के साथ भी कम्यूट करता है। इसका मतलब जे स्क्वायर की जो आइगन स्टेट होगी वो J X J Y J Z की भी क्या होगी, आइगन स्टेट होगी। लेकिन ऐसा बोलते हैं कि जो जे आई में से किसी एक ही कंपोनेंट को ही हम कॉमन आइगन स्टेट देते हैं। जे स्क्वायर की जो आइगन स्टेट होगी वो जे जेड की ही आइगन स्टेट होगी, हम इन दोनों को नहीं लेते, ठीक है। ये आपको जेटली में भी मिलेगा और आपको ये Griffith में भी मिलेगा, ठीक है। वैसे तो तीनों की पॉसिबल हो सकती थी, लेकिन हम सिर्फ एक ही कंपोनेंट को कॉमन आइगन स्टेट देते हैं, ठीक है। तो जे स्क्वायर में जे जेड की, जे स्क्वायर की जो आइगन स्टेट होगी वो जे जेड की ही आइगन स्टेट होगी, ठीक है।
अब हम देखते हैं आइगन वैल्यू और आइगन स्टेट को। हमें पता है कि जो जे स्क्वायर होता है ना, जे के कंपोनेंट के साथ कम्यूट कर जाता है, ठीक है। जे जे आई क्या होते हैं, का कम्यूटेशन ज़ीरो होता है, स्पेशली जे जेड के साथ वो कम्यूट करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जे स्क्वायर और जे जेड का क्या होगा, कॉमन आइगन स्टेट होगा। क्योंकि हम ऑपरेटर जे ले रहे हैं इसलिए हम यहाँ पर आइगन स्टेट क्या लेंगे, जे एम, ठीक है। जब जे स्क्वायर और यहाँ पर जे एम आएगा तो जब जे स्क्वायर जे एम के साथ ऑपरेट करेगा तो एक आइगन वैल्यू देगा। तो यहाँ से हम आइगन स्टेट और आइगन वैल्यू दोनों निकालते हैं, ठीक है। जब ऑपरेटर स्टेट पर ऑपरेट करता है तो क्या निकलता है, आइगन वैल्यू और आइगन स्टेट। तो इसकी आइगन वैल्यू क्या होती है जे स्क्वायर की, एच कैट का square J J plus one, okay. अब जब जे जेड जे एम पे ऑपरेट करता है तो आइगन वैल्यू देता है एम एच क्रॉस, और आइगन स्टेट तो जे एम ही रहेगी, ठीक है। सो यहाँ से हमें क्या पता चलता है, जे स्क्वायर की आइगन वैल्यू क्या होती है, एच कैट का square J J plus one, और जे जेड की हमें आइगन स्टेट आइगन वैल्यू मिलती है क्या, एम एच क्रॉस, और इनकी कॉमन आइगन स्टेट पता चलती है क्या होती है, जे एम। अब हम आइगन वैल्यू और आइगन स्टेट देखते हैं किसकी, ऑर्बिटल angular momentum की। हम जनरलाइज पढ़ चुके हैं जे के बारे में, तो एल और एस के बारे में भी सेम होगा, बस जहाँ पर जे है उसको एल और एस से रिप्लेस करना है, ठीक है। तो हमको पता है जे स्क्वायर और जे जेड क्या होता है, कम्यूट करते हैं, सेम एल स्क्वायर और एल जेड भी क्या करेंगे, कम्यूट करेंगे। इसका मतलब इनकी कॉमन आइगन स्टेट होगी, और जहाँ पर भी जे था उसको हम रिप्लेस कर देंगे एल से, तो इनकी कॉमन आइगन स्टेट होगी एल एम, ठीक है। जब एल स्क्वायर ऑपरेट करेगा एल एम पे तो आइगन वैल्यू देगा क्या होगी, H cut square L L plus one और आइगन स्टेट देगा। सेम एल जेड भी ऑपरेट करेगा एल एम पे और आइगन वैल्यू देगा, इसकी आइगन वैल्यू क्या होगी, एम एच क्रॉस, ठीक है। सो, अब यदि हम स्पिन की बात करते हैं तो स्पिन के लिए जो ऑपरेटर होगा वो एस स्क्वायर होगा, आइगन स्टेट होगी एस एम। जब ऑपरेट करेगा तो क्या देगा ये, H cut square, H cut का square S S plus one, और जब एस जेड ऑपरेट करेगा इस स्टेट पे तो क्या देगा हमें, एम एच क्रॉस, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सेम होता है, बस यहाँ पर जहाँ पर भी जे था उसको एल और एस से रिप्लेस करना है।